नमस्कार दोस्तों, स्वागत आपका सक्षम योजना की एक और बिल्कुल नई वीडियो में। दोस्तों आशा करता हूं आप सभी लोग घर पे बैठे होगे आराम से, बाहर मत निकलना एकदम, क्योंकि पहले तो रूल ऐसे था कि मतलब आपको डंडे डुंडे मार के छोड़ दिया था, लेकिन अब आपको जेल में भर्ती बोल रहा हूँ, जेल में भर्ती मान लो एक किस्म से, जेल में डाल दिया जाएगा भाई आपको, ठीक है, कुछ धारा लगा लगा करके। तो बाहर निकलने की कोशिश मत करना। वीडियो पर पहली बार आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करो और वीडियो लाइक टारगेट अपना 700 ओनली। तो दोस्तों अब करते हैं काम की बात। जिस बच्चे ने अभी तक अपनी अटेंडेंस नहीं लगाई है वो अपनी अटेंडेंस, आज 30 तारीख है, कल अटेंडेंस नहीं लगेगी भाई, मंथ के लास्ट दिन अटेंडेंस नहीं लगती। पिछली बार 30 तारीख का महीना था, 30 तारीख को बच्चों की अटेंडेंस नहीं लगी और 29 को लग रही थी। तो अब की बार कल 31 लास्ट डे है, जिसकी अटेंडेंस रह रही है वो जल्दी जल्दी लगा दो, और जिसने अपना 100 घंटा पूरा काम कर लिया वो 100 घंटे की लगा दो, आपके पैसे कहीं पर भी नहीं काटे जाएंगे। और जिस बच्चे ने जो काम पर नहीं जा पाया वो भी अपनी अटेंडेंस जल्दी जल्दी जितना भी काम किया हो वो अपनी अपनी अटेंडेंस लगा दो। सभी के बोल दिया है, ऊपर से ऑर्डर आ चुके हैं कि भाई अब की बार किसी की सैलरी नहीं काटी जाएगी। जो बच्चा रिलीव नहीं हुआ है या जिसको मतलब काम मिला हुआ है वो बच्चा अपनी अटेंडेंस लगा करके फाइनली सबमिट आज और अभी करे, क्योंकि कल तो फिर अटेंडेंस लगेगी ही नहीं, कल अपने डिपार्टमेंट के पास चली जाएगी, तो उस केस में फिर आप अटेंडेंस नहीं लगा पाओगे। तो अभी जिसने जितना काम किया है अपनी अपनी अटेंडेंस लगा करके सबमिट कर दो, और बाकी जिसको रिलीव कर दिया गया है और जिसका अटेंडेंस का कॉलम है वो भी अपनी अटेंडेंस लगा सकता है। लेकिन याद रखना, अगर आपको रिलीव 25 तारीख को कर दिया गया है और आप कहीं 26 तारीख की अटेंडेंस भर दो, ऐसी गलती मत करना, ठीक है। 25 तारीख को रिव्यू किया गया तो आप 25 तारीख तक अटेंडेंस लगा सकते हैं अगर आपकी लग रही है तो, बाकी 24 से पहले पहले लगाओ, ठीक है। कहीं आप 26 को लगा दो, आप रिलीव हो लिए 25 तारीख को, तो उस केस में आपको मतलब आपका सिस्टम चेंज हो सकता है, आपको डिबार या सस्पेंड कुछ आप मतलब मिस्टेक में आ सकते हैं, वो अपना ध्यान रखना, ठीक है। बाकी कोई अगर कुछ बच्चों की प्रॉब्लम आ रही है कि भाई अटेंडेंस कैसे लगाएं नहीं लगाएं, तो भाई अपनी सक्षम योजना मार्क अटेंडेंस लिख करके मेरा नाम लिख दो, Saksham how to fill attendance या फिर सक्षम योजना अटेंडेंस Sumit Sheoran लिख दो, मेरा वीडियो आ जाएगी। मैंने एक एक स्टेप आराम आराम से समझा रखा है, तो आप लोगों को मेरी अटेंडेंस की वीडियो मिल जाएगी, या फिर मेरे चैनल पर जा करके कैसे भी करके आप अपनी अटेंडेंस लगाने का देख सकते हैं कैसे लगानी है। तो दोस्तों और कोई दिक्कत आ रही है मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताओ। रात को सोने से पहले एक कमेंट बॉक्स की वीडियो मैं ज़रूर बनाऊंगा आप लोगों के लिए, ठीक है। तो अभी के लिए वीडियो में इतना ही। जल्दी खाना खुना खा लो, घर से बाहर जाना नहीं है। रात को कमेंट बॉक्स की वीडियो आ जाएगी। इस वीडियो पर ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट करो, कुछ कमेंट उठाऊंगा, हालांकि 8-10 मिनट की वीडियो मैं बनाऊंगा कमेंट बॉक्स के ऊपर, ज़्यादा तो नहीं उठा पाऊँगा, लेकिन जो कमेंट ऐसे होंगे कि भाई इनसे सभी को ये कुछ ज़्यादा बच्चों की प्रॉब्लम आ रही है, जैसे कुछ कमेंट ऐसे होते हैं कि वो प्रॉब्लम बहुत सारे बच्चों की होती है, तो ऐसे कमेंट मैं ज़रूर उठाऊंगा ताकि एक कमेंट उठाने से सभी के प्रॉब्लम का सॉर्ट आउट हो सके। तो जो जो जिसकी मतलब कोई भी प्रॉब्लम है तो अपना एक बार कमेंट ज़रूर करें। सोने से पहले कमेंट बॉक्स की वीडियो ज़रूर बनाऊंगा आप लोगों के लिए, ठीक है दोस्तों। अभी के लिए वीडियो में इतना ही। वीडियो लाइक टारगेट है 700 लाइक। नेक्स्ट वीडियो आने से प्लीज़ पहले पहले कर देना और हर बंदा वीडियो पे कमेंट ज़रूर करो दोस्तों। वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट करके ये भी बताना। बाय बाय दोस्तों, वीडियो का वेट करना 9 बजे तक, 9 या 9:30 बजे तक वीडियो आ जाएगी कमेंट बॉक्स की, ठीक है।